Hello kids, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम आपकी सेकंड की इंग्लिश की टेक्स्ट बुक के lesson number six My Body की Ecercise करने वाले हैं। लास्ट क्लास में हमने ये रीड किया था और आज करते हैं इसकी Ecercise. देखिए एक्टिविटी नंबर फर्स्ट क्या लिखा है यहाँ पर? Look at these pictures and match the actions with parts of the body with which you do these actions. हमें क्या करना है, इसमें क्या लिखा है, इन तस्वीरों को देखो और मैच करो। क्या मैच करना है? मिलान करना है एक्शंस को, क्रियाओं को पार्ट्स ऑफ द बॉडी से, शरीर के अंगों से, जिनसे इन एक्शंस को किया जाता है। तुम इन एक्शंस को करते हो। देखो अब ये जो एक्शंस दिए हुए हैं इनको हमें मैच करना है इन पार्ट्स ऑफ द बॉडी से। ठीक है, सबसे फर्स्ट नंबर पर करके दिखाया हुआ है, what is she doing, she is eating. तो यहाँ क्या लिखा है, ईट, और इसको मैच किया माउथ से। किससे ईट करते हैं? माउथ से, है ना। अब ये सेकंड नंबर पे देखेंगे, ये क्या कर रही है, गाना सुन रही है। तो ये क्या लिखा है, हियर। हियर किससे करते हैं? कानों से, ईयर्स से। तो यहाँ पे कहाँ है ईयर्स, देखो ये रहा। तो इसको हम मैच करेंगे, ये कर दिया मैच। अब ये देखिए व्हाट इज इट डूइंग, यह क्या कर रहा है, एक फ्लावर को स्मेल कर रहा है और यहाँ लिखा है स्मेल। और स्मेल किससे करते हैं, नोज से। ये हमने मैच किया। अब ये देखिए ये क्या कर रहा है बच्चा, ये बॉल को किक कर रहा है। किससे कर रहा है, लेग से। और ये रहा लेग और ये हमने किया मैच। अब what is she doing, she is reading a book. तो रीड किससे करते हैं, आईज से देखते हैं ना, तो इसको हम आईज से मैच कर देंगे। अब इसमें यह लड़का लिख रहा है, राइट कर रहा है ना, और राइट किससे कर रहा है, हैंड से। तो इसको हैंड से मैच करेंगे। चलिए ये हुई कंप्लीट। अब activity number second, answer the following questions orally. कुछ ऑरली क्वेश्चंस के आंसर्स करने हैं आपको। सबसे पहले ये बताइए, how many fingers do you have? आपकी कितने फिंगर्स हैं? Very good, ten fingers.
How many toes do you have? पैरों की उंगलियां कितनी हैं? वो भी टेन है। वेरी गुड। अब which part of your body helps you see? कौन सा शरीर का अंग आपकी मदद करता है देखने में? Very good, eyes. Next, which part of your body helps you hear sounds? कौन सा शरीर का अंग आपकी आवाज़ें सुनने में हेल्प करता है? Good, ears. अब which part of the body do you use to walk? आप चलने के लिए कौन से शरीर के अंग का उपयोग करते हैं? बताइए बताइए। Very good, legs. Next, which part of the body helps you lift things? कौन सा शरीर का अंग है जो आपकी मदद करता है चीजों को उठाने में? बताइए। गुड, हैंड्स। ये रहा हैंड्स। अब देखिए नेक्स्ट एक्टिविटी में क्या करना है। Match the things with the parts of the body where they are worn. हमें चीज़ों को मैच करना है शरीर के अंगों के साथ जहाँ पर वो पहने जाते हैं। देखिए इनको हमें मैच करना है। सबसे फर्स्ट नंबर देखिए, ट्राउज़र। ट्राउज़र कहाँ पहना जाता है? वेरी गुड, लेग्स में। तो इसको हम मैच कर देंगे। ये क्या है? नेक टाई। नेक टाई कहाँ बांधी जाती है? नेक में। तो इसको नेक से मैच करेंगे। ये है ग्लव्स, और ग्लव्स कहाँ पहने जाते हैं? हाथों में। नेक्स्ट है वॉच, और वॉच कहाँ पहनी जाती है? रिस्ट में, यहाँ पर है ना, यहाँ आपकी आर्म की रिस्ट पे। ये है शूज। शूज कहाँ पहनते हैं आप? अपने फीट पे, फीट में पहनते हैं, ये रहे। और नेक्स्ट है कैप। कैप को कहाँ पहनते हैं? सिर पर, है ना। नेक्स्ट है सनग्लासेस। बताइए बताइए। गुड, आईज पर पहनते हैं। और ये है बेल्ट। बेल्ट कहाँ बांधते हैं? वेस्ट पर, यहाँ बांधते हैं ना, इसको यहाँ से मैच करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज पर देखते हैं। देखिए बच्चे क्या कर रहे हैं, पॉइंट आउट कर रहे हैं ना, ये किसको पॉइंट आउट कर रही है? अपनी आईज को। ये स्मेल कर रहा है और ये कुछ सुन रहा है और ये कुछ हाथ में है और उसको खाने वाली है। चलिए यहाँ एक राइम लिखी है, हम उसको रीड करेंगे। देखिए, two little eyes to look around, two little ears to hear each sound, one little nose to smell what's sweet, one little mouth that likes to eat. इसको आपको रीड करना है, ठीक है। अब ये वाली एक्टिविटी करेंगे हम। हमें इसमें क्या करना है, हमें इनको रीड करना है। ये कितना है फ्लैग? वन है ना, तो ये लिखा हुआ है वन, ये है टू। आगे ये कितने हैं? थ्री, ये है फोर, और ये कितने मैंगोज हैं? फाइव। ये कितनी हैंड्स हैं? सिक्स, और ये ग्लासेस कितने हैं? सेवन। कितनी बॉल्स हैं? एट, और कीज कितनी हैं? नाइन, टेन, टेन लीव्स हैं ये, और ये पपीज हैं इलेवन, और बनानाज हैं ट्वेल्व। आगे देखते हैं, ये बैट्स हैं थर्टीन, ये है फोर्टीन कैट्स, आइसक्रीम्स हैं फिफ्टीन, और कैप्स हैं सिक्सटीन, बलून्स हैं सेवनटीन, और पेन्स हैं एटीन, और ये टमाटोज हैं नाइनटीन, और ये पेंसिल्स कितनी हैं? ट्वेंटी। इनको आपको वन टू ट्वेंटी तक अपनी कॉपी में राइट डाउन करना है। ओके बच्चों, पेज नंबर फिफ्टी वन पर देखिए, इसमें क्या करना है आपको, यहाँ पर अपनी फ़ोटो पेस्ट करनी है, यहाँ अपना नाम लिखना है, यहाँ लिखा है माय नेम इज़, यहाँ अपना नाम लिखना है। आई लिव इन, जहाँ आप रहते हैं उस जगह का नाम, हरियाणा में रहते हैं तो यहाँ हरियाणा लिख देंगे। देखिए मैंने लिख दिया है हरियाणा, और माय नेम इज़, यहाँ पर मैंने एक स्टूडेंट का नाम लिख दिया है वर्षा, आप अपना नाम लिखेंगे। I live in Haryana, I am a Varsha तो गर्ल है तो मैंने गर्ल लिखा है, लिखा है, और अगर, अगर आप बॉय हैं तो यहाँ पर बॉय लिखना है। I am dash years old, six oblique seven, आप जितने भी ईयर्स के हैं, सिक्स ईयर्स के हैं तो सिक्स लिखना है, सेवन ईयर्स के हैं तो सेवन लिखना है। मैंने यहाँ सिक्स लिखा है। I study in second class. कौन सी क्लास में पढ़ते हैं आप, सेकेंड या थर्ड? सेकेंड में पढ़ते हैं तो यहाँ आपको सेकेंड लिखना है। ओके बच्चों, और ये हमारी एक्सरसाइज आज कंप्लीट हो गई है, और इसको अच्छी अच्छी सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में नोट डाउन करना है। ओके बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।